पिछले वर्ष बोड में आई घटिया परिनामों को ध्यान में रखते हुए इस बार राज्जी की शिक्षा मंत्री ओम प्रकाश सोनी ने स्कूल मुख्यों वा जिला शिक्षा धिकारियों को ध्यान देने के लिए कहा है सोनी ने पंजाब भवन चंडिगर में जिला शिक्षा धिकारियों वा प्रिंसिपल के साथ बैठक कर साफ कर दिया है कि अगर इस बार भी स्कूलों के नतीजे अच्छे नहीं आए तो इसके लिए जिला शिक्षा धिकारी वा प्रिंसिपल जिम्मेवार होंगे यही नहीं उन्होंने जिला शिक्षा धिकारियों को अपने शेत्र की खस्ता हाल इमारतों की रिपोर्ट देने के लिए भी कहा है वहीं अच्छे नतीजों के लिए स्कूल में अध्यापकों को समय पर स्कूल पहुँचना यकीनी बनाने के लिए कहा है इसके साथ ही उन्होंने कहा कि स्कूलों में खाली पड़े पदों को भरने के लिए अध्यापकों की रैशनलाइजेशन के साथ साथ पदोनती भी की जाए इस दोरान उन्होंने वहां मौझूद DGSE प्रशान्त कुमार गोयल, DPI सेकेंडरी सुखजीत पाल सिंग तथा DPI एलिमेंटरी इंदजीत सिंग को अगामी परिक्षा केंद्र तीन किलोमीटर घेरे के भीतर ही बनाने के लिए कहा है देखिए चंडिगर से टीम शिक्षा फोकस की खास रिपोर्ट